Thalapathy Vijay की फिल्म Beast 13 अप्रैल को रिलीज हो रही है। फिल्म आने से पहले जब बाकी एक्टर्स प्रमोशन में बिजी रहते हैं, वहां Vijay मीडिया इंटरेक्शन और प्रमोशन से दूरी बनाए रखते हैं। इसलिए जब कुछ दिन पहले उनके एक TV interview का प्रोमो आया तो न्यूज बनना स्वाभाविक था। Vijay का ये interview Beast के director Nelson Dilipkumar ले रहे थे, जहां उन्होंने Vijay से उनकी कंट्रोवर्सीज पर सवाल किए और Vijay के जवाबों को म्यूट कर दिया गया। हालांकि अब ये जवाब अनम्यूट हो चुके हैं क्योंकि सन टीवी पर यह पूरा interview आ गया है। Vijay ने अपना आखिरी TV interview करीब 10 साल पहले दिया था, जहां वो अपनी फिल्म थलाइवा को प्रमोट करने आए थे। थलाइवा वही फिल्म थी जिसकी टैगलाइन टाइम टू लीड पर तत्कालीन तमिलनाडु सरकार बिगड़ गई थी। साथ ही कुछ अज्ञात लोगों ने धमकी भी दी थी कि जिस थिएटर पर थलाइवा रिलीज होगी वहां बम धमाके कर देंगे। तमाम परेशानियों के बाद फिल्म रिलीज जरूर हुई, लेकिन Vijay के लिए घाटे का सौदा साबित हुई। थलाइवा वाले interview के बाद से ही Vijay ने मीडिया में ना दिखने का फैसला लिया था। उस घटना को करीब 10 साल हो चुके हैं। इस पर नेल्सन ने पूछा कि आपने इतने समय में कोई भी interview क्यों नहीं दिया? Vijay का जवाब था, मुझे कोई भी interview दिए करीब 10 साल हो चुके हैं। ऐसा नहीं है कि मैं interview नहीं देना चाहता था, लेकिन अपने पिछले interview में मैंने कुछ कड़ी बातें कह डाली थी, इसलिए तब से मैं सावधानी बरत रहा हूँ। नेल्सन ने आगे पूछा कि शूटिंग के वक्त Vijay के स्वभाव को भांपना मुश्किल है, क्या उन्हें गुस्सा आता है? इस पर Vijay ने कहा, मुझे गुस्सा आता है पर मैं उसे दिखाने की कोशिश नहीं करता। अगर आप कोई मौका गंवा देते हैं तो अपनी आंखों में आंसू मत भरिए, उससे कोई दूसरा मौका छिप सकता है। Just take it easy and make it easy. 2017 में आई Vijay की फिल्म मर्सल में उनके किरदार ने जीएसटी पर कमेंट किया था, जिस पर तमिलनाडु की बीजेपी भड़क गई थी। Vijay के खिलाफ सोशल मीडिया कैंपेन चले। राज्य के बीजेपी नेता हरिहरन राजा ने Vijay का वोटर आईडी कार्ड अपने सोशल मीडिया पर पोस्ट कर डाला, जहां Vijay का पूरा नाम joseph vijay लिखा था। राजा जताना चाहते थे चूंकि Vijay एक ईसाई हैं, इसलिए वो बीजेपी सरकार की नीतियों के खिलाफ हैं। तमिलनाडु बीजेपी का ये मूव बुरी तरह से बैकफायर कर गया, जिसके जवाब में फैंस ने लंबे समय तक हैशटैग मर्सल वर्सेस मोदी जैसे हैशटैग्स चलाए थे। उस पूरे घटनाक्रम के बाद से ही Vijay राइट विंग ग्रुप के निशाने पर रहते हैं। Vijay से धर्म और भगवान पर सवाल किया गया, जिस पर उनका जवाब था, मैं भगवान को मानता हूं और चर्च जाने के साथ-साथ मंदिर और दरगाह भी जाता हूं। मेरी मां हिंदू है और पिता एक ईसाई। मुझे कभी किसी ने नहीं कहा कि यहाँ जाओ या वहां मत जाओ, और यही मैं अपने बच्चों को सिखा रहा हूँ। SA Chandrasekar तमिल सिनेमा के डायरेक्टर और प्रोड्यूसर हैं और Vijay को लॉन्च भी उन्होंने ही किया था। वो अपने बेटे के नाम पर एक पॉलिटिकल पार्टी की घोषणा कर चुके थे, जिसके बाद Vijay ने सफाई दी थी कि उनका इस पार्टी से कोई लेना देना नहीं है। इस इंसिडेंट के बाद Vijay और उनके पिता के रिश्ते में तनाव आ गया था। Vijay से जब उनके पिता के बारे में पूछा गया तो उनका कहना था, पिता पेड़ की जड़ों की तरह होते हैं। मैं सिर्फ अपने पिता की ही नहीं बल्कि सभी पिताओं की बात कर रहा हूँ। भगवान और पिता में सिर्फ एक ही फर्क है कि आप भगवान को नहीं देख सकते और पिता को देख सकते हैं। तमिल सिनेमा में दो ट्रेंड बरसों से चले आए हैं। एक तो फैंस का अपने स्टार्स को उपमा देना, जैसे रजनीकांत को थलाइवा और विजय सेतुपति को मक्कल सेल्वन कहना या joseph Vijay को थलपति कहना। दूसरा है पॉपुलर फिल्मी सितारों का पॉलिटिक्स में आना। तमिलनाडु के दो पूर्व मुख्यमंत्री एमजीआर और जयललिता अपने जमाने के टॉप स्टार्स थे। लंबे समय से कयास लगाए जा रहे हैं कि Vijay भी जल्द ही पॉलिटिक्स ज्वाइन कर लेंगे। इस पर नेल्सन ने पूछा कि इलाय थलपति से थलपति वाले ट्रांसफॉर्मेशन के बाद क्या वो अपने अगले ट्रांसफॉर्मेशन के लिए तैयार हैं? Vijay का जवाब था, ये सब मेरे फैंस की मर्जी पर निर्भर करता है। अगर वो चाहते हैं कि मैं Thalaivan यानी leader बनूं तो मैं उस बदलाव को नहीं रोक सकता। 2021 के तमिलनाडु असेंबली इलेक्शन के दौरान Vijay साइकिल पर वोट डालने गए थे। Vijay के इस स्टेप का अलग-अलग मतलब निकाला गया। किसी ने इसे पॉलिटिकल कमेंट्री का नाम भी दिया। तो Vijay से पूछा गया कि आपने घर पर खड़ी चार आलीशान गाड़ियां छोड़कर साइकिल पर वोट डालने आने का विचार क्यों किया? तो उनका कहना था, जिस स्कूल को पोलिंग बूथ बनाया गया था वो ठीक मेरे घर के पीछे है, इसलिए मैं जब नीचे उतरा तो अपने बेटे की साइकिल को देखा और उसे ही ले जाने का फैसला किया। बस इसी बात का इशू बन गया। जब मैं वापस लौटा तो मेरे बेटे ने पूछा कि क्या मेरी साइकिल ठीक है। Vijay अपनी फिल्मों के ऑडियो लॉन्च पर एक कुट्टी स्टोरी सुनाते हैं। कुट्टी स्टोरी यानी कि एक शॉर्ट स्टोरी। उन्होंने ये interview भी अपनी एक कुट्टी स्टोरी से ही खत्म किया। आप वो स्टोरी भी जान लीजिए। एक दिन एक फुटबॉल ने बांसुरी से पूछा कि लोग उसे लात क्यों मारते हैं और बांसुरी को किस क्यों करते हैं, जबकि उन दोनों में हवा भरी होती है। बांसुरी ने जवाब दिया कि फुटबॉल हवा को अपने अंदर भर कर रखती है, वहीं बांसुरी उसे म्यूजिक की तरह पास कर देती है। इसलिए हम सब बांसुरी बनने की कोशिश करें। Vijay ने इसके साथ तमिल नववर्ष की शुभकामनाएं भी दी। आपके लिए खबर लिखी थी हमारे साथी यमन ने। मैं हूं अर्शिता, देखते रहिए lallantop cinema. शुक्रिया।